नमस्कार मैं दानिस अंजार और आप देख रहे हैं PR भी हमारे साथ बातचीत करने के लिए सोसल अक्टिविस्ट मोहिश शर्मा जी मौजूद है इनसे बातचीत करेंगे लगातार इनकी निगाहें भी उतर परदेश के विधान सवा चुनाव में जिस तरह तमाम पार्टिया जो है प्रोग्राम कर रही है लगातार रेलिया सबकी जाड़ी है ऐसे में मोहिश शर्मा भी तमाम विधान सवा जा रहें किस पार्टी को समर्शन कर रहे हैं कुछ पता नहीं लेकिन एक तरफ पार्टिया तमाम लगी हुई है और आप तो खैर विपक्ष में है कौन सी पा प्रधानमंत्री जो है सारा चुनाफ छोड़कर जिस तरह के अपने कारशाली में लगे हुए है अमरिका गये हुए हुए और प्लेन में उनको काम करते हुए कि तस्वीर वैरल हुए कैसे देखते हैं सौगत करेंगे देश में प्रधानमंत्री जी से बैट के काम नहीं करा जाता है वो फ्लाइट के अंदर और वो भी फ्लाइट में पेपर्स के निचे लाइट रखे कौन काम करता है जरा आप ये बता दीजी फोटो आप ने भी देखे मैंने भी देखे पूरे देश ने देखी है तो फोटो की चवाने का मोधी जी को लिए टीसरे नरेंदर मोदीजी का ये वी देश्ी दॉरा है किया कहें गैर इसको बताइए अफस causa मदद protect के लिए तो देश्टमिंपध़ जादे निैंट्यू के बताइजी अमरीका भी तैयार था अमरीका चुरूरुचन travaille ता अमरीका ने स्टेट्मेंट सुना था आपने यह भूल जाते हैं अप अरे अमरीका से तो अच्छा संबन्द है ने परदान मंदरी का यह इतना बढ़िया काम कर रहे हैं कि सारे आपने बोला कि विपक्ष के नेता चुनाफ की तैयारी में हैं और भारतिय जंता पार्टी क पेशेंट को होना चाहिए उनमें इनके नेताओं की अंबुलेंस के अंदर दारू की बोतले पाए जाती हैं तो इनका काम एक तरफ और विपक्ष का चुनाफ की तैयारी एक तरफ क्योंकि विपक्ष नेता ऐसा काम नहीं कर सकते अंबुलेंस के अंदर में दारू की बोतल कम लापसंद नुक्सान दे तो टीप अड़ोड़ाइसमेंट ड़ता है यह वाली को क्यों नहीं करते हैं जो च्छोटे चुनाव होते हैं जो फिर स्वाहिए ना परदान मंत्री को एकला मुड़ा समान को परदान मंत्री प्रधान मंतरी कहbür दें यह नहीं कहता कि दो करोड रोजगार देंगे पंत्रा पंत्रा लाख उर्पे देंगे विदेश से काला धनाएगा एक बात आप मुझे बताएगा जंदन खाते खुलवाएगा जंदन खाते के तहट लोगों ने पान पान सो रपिय अकाउंट में डाला जैसा कि प्रधानमंत्री जी लगातार कहते ही है कि सवा सो करोड की आबादी है कितने की? सवा सो करोड की आबादी है अब पान सो रपे के इसाब से हम सवा सो करोड पे नहीं जाते हैं पचास करोड पे ही चले जाते हैं पचास करोड की मल्टिपलाई आप पान सो से करिए कितने हुए? लगाते रहिए जीरो जितनी है जीरो लगाते रहिए ये सब पैसा जो NPA में गया और NPA के तहट करजा किसका माफ किया गया जरा ये बता दीजिए बताइए ने किसका माफ किया गया ये करजा माफ किया अमबानी का क्योंकि आप पोड़ते हैं आप तो बोलेंगे नहीं लेकिन मेरे पास है 3,16,500 करोड रुपे का करजा अंबानी सहाब का प्रधान मंतरी महुदे ने माफ किया और ये 3,00,000 वाली कहानी का प्रोपोगेंडा यहां खतम नहीं होता प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी नोट बंदी कर लेकर जब प्रधान मंतरी मोदी जी बोलते हैं कि 3,00,000 करोड रुपे के तीन लाग करोड रुपे के बाद वापस आया तो दानिश हंजार जी आप से एक लोजिकली प्रश्न का लोजिकली जवाब चाहता हूं कि जब 3,00,000,000 करोड रुपे नोट बंदी के बाद काले धन के तौर में वापस आया तो हमने बुलट ट्रेन बनाने के लिए एक लाग करोड रुपे जापान से उधार क्यों लिया ज़राईए बताईए बताईए आप इस सवाल का जवाब दूसरी बात आजाते हैं प्रधानमंतरी मोधी जी के मेकिन इंडिया के कानसेप्ट की नाकपुर गए हैं देश के यंगेस्चर्स को पढ़ने लिखने के बाबजूद भी बेरोजगार होना पढ़ रहा है और युवाओं को आत्मत्या करनी पढ़ रही है तमाम तरीके के पेपर्स इनके लीक होते हैं एक बात आज आपसे पूछ लेता हूँ बॉलिवुड के अंदर इतना सा हीरोईन, चरस, गांजा, कोकिन क्या पाया जाता है सारे के सारे निउस चैनल्स हला मचा देते हैं इसके एरपोर्ट पे, किसके बंदर कहा पर पाया गया भी हीरोईन अडानी, अडानी गूरुप का था एक चैनल ने बोला क्यों नहीं दिखाता, अमीज देवगन दिखाया अमीज देवगन इसलिए नहीं दिखाता कि चैनल अंबानी साहब का है इसलिए डरता है सुभास चन्द्र का जी नियूस क्यों नी दिखाता कि चैनल भारती जन्ता पार्टी के राजर सांसत सुभास चन्द्रा का है वैपारियों को विरोध होगा जब एक वेपारी अमबानी और अडानी दो गुजराती बेक रहे हैं दो गुजराती खरीद रहे हैं पुरे देश में यही गलत क्या कह रहा है जोड़ा नहीं यही रियालिटी है आप डरते हैं बोलने से सरकार निश्चित तोर पर जुड़ी हुई है एक और वेपार आप आज खोल दीजिए प्रधान मंतरी PM Care Fund कि जनता के सामने आना चीए PM Care Fund में किस-किस ने पैसा दिया है पता चल जाएगी कि कौन बाबा रामदेव जिने ने 5 लाख रोजगार दिया उत्तर परदेश में चुनाब भी है अभी क्या पतंजली में रोजगार दिया है क्या पतंजली में रोजगार दिया है क्या पतंजली में नहीं करोना की दवाई बना रहे है जिसको रिजक्ट कर दिया गया है पर क्या बना रहे हैं पतंजली में बताएए बाबा रामदेव से कभी मिलें वो बाबा रामदेव जो डॉक्टर्स को लेके बयान देते हैं जिन डॉक्टर्स ने इस कोविड के काल में अपनी जान गवाई उन डॉक्टर्स को लेके बयान देते हैं उन बाबा रामदेव की बात करते हैं आपको स्पांसर करते हैं बाबा रामदेव को कैसे बोलते हैं आ हमारी आपकी तरह वो भी तमाम सारे काम करते हैं योगी जी तो राजनीती में भी हैं उनको आप योगी कहते हैं पैंचट नहीं पैंसकते वो बाबर राम देपेंचट क्यों पैंसकते व हैं विदेश में तो लोग जोह है अब योग को जानने लगे एक बड़ा चेहरे के तर को खंगाल के और पढ़के देखिए यह नहीं जी गांदी जी का चश्मा सच भारत के उपर लगा दिया और उसके बाद इनके नेता गांदी जी के लिए क्या क्या बोलते हैं वो पूरा देश सुनता है ठीक है ना तो यह नकली रास्टरवाद और फरजी रास्टरवाद आप अगर हम गलत बोलते हैं तो हमारे लिए आप फुले दिल से बोलिए कि मोहिश्रमा जी आपने यहां गलत बोला है आज सवाल देश के युवाओं का है आज सवाल देश के किसान का है आज सवाल देश की महिलाओं का है आज यह सवाल नहीं है कि देश के अंदर प्रधान मंत रहें चुनाब भी अब नजली का गया तो वोट उत्तर प्रदेश के मुख्यमंतरी की जगे एक कारपेंटर को दे दिया गया होता वो कारपेंटर जो रंगाई-पुताई का काम करके काम आपको नहीं दिखता है योगी में को दिखता होगा मोदी जी की आँकसे आंक से हमें और जन्ता को भी दिखाईए हिनोंने बताईए ईद्गाटन अभी चार साल से जंसंख्या निंत्रन बिल की आद नहीं आती लेकिन जैसी पता एक कुर्सी डगमगाई Hindu-Muslim करवाना है जंसंख्या निंत्रन बिल आके टपक गया साड़े चार साल से कोई युनिवस्टी की याद नहीं आई लेकिन जैसी दिखा कि चुनाव नजदीक आ रहा है हिंदू-मुस्लिम का प्रोसेस काम नहीं कर रहा राम का मुद्दा जनता समझ नहीं रही है क्योंकि समझ गई है जनता राम और रहीम को लड़ाने का काम बीजेपी शुरू से अब तक करती आ रही है तो यूनिवस्टी का उद्गाट अंटा डाला मुईश राज इस तरीके से एक संथ है जो आत्महत्या कर लिए इसको विपक्ष के लोग है वो बीजेपी से क्यों जोड़ रहे है वो सवाल क्यों उठा रहे हैं इसको आत्महत्या या हत्या अगर आप उनके सिश्चे के और भी तमाम लोगों के बयान सुने तो वो कहते हैं कि उन वो पड़े लिखे नहीं थे और उनको लिखना नहीं आता तो सोसाइड नोट किस ने लिखा बताईए ना सर्कार को विपक्च्च क्यों घेर आए आप क्यों घेरते हैं सर्कार को इसलिए घेर जाएगा आप कियते हैं कि योगी जी के राज में हिंदू सुरक्षित है तो देखे ,, बढ़िया हिंदू सुरक्षित है सादु महत्मा के हत्या ओरी हिंदू सरक्षित शरम है शरम है आपको थोड़ा तो शरम करिये पुरा देश आपको देशा है मेरा खून उस हर एक देशवासी के लिए खौलता है जो लोग इस देश के अंदर उटपटांग बयान देते हैं जब बेटी के साथ बलतकार होता, चाहें वो बेटी किसी भी जाती, किसी भी धरम की हो, अगर उसके साथ बलतकार होता है, तब भी मोहिच शर्मा का खून खूलता है, और अगर एक सादु मात्मा के हत्ते होती है, तब भी मोहिच शर्मा का खूलता है, एक मुस्लिम के साथ इस तरीके से तमाम पार्टिया ब्राहमन सम्मेलन कर रही है, ऐसे में क्या माना जाए ब्राहमन अभी भी कन्फ्यूजड है किधर जाएगा, या फिर बीजेप्री की तरफ जाएगा, या पिर संतों की आतमत्या या पिर जो भी आप कहले, वो आया उसके बाद जाग गया है ल की जिन पंडितों की बात करती है, जिन ब्राहमनों की बात करती है, कश्मीर से धारत 370 हटने के बाद, एक हजार नहीं सिर्फ एक व्यक्ति का आखण आंकर हम जानना चाहते हैं, जिसको भारतिये जन्तापार्टी के जिन कश्मीरी पंडितों को, कश्मीर में बसाया हूँ एक हजार नहीं सिर्फ एक व्यक्ति को जितने लोग कश्मीर में पिलोट खरीदने की बात कर रहे थे एक व्यक्ति अपना नाम बताए जिसने कश्मीर में पिलोट खरीदा हो पुरे देश को कश्मीर बना के रख दिया जिन हिंदू की आप बात करते हो हिंदू समाज के अंदर दलित भी आता है सी भी आता है, स्टी भी आता है ओबिसी भी आता है, ब्रहमन भी आता है, बढ़ाई भी आता है कुमार भी आता है, और तमाम सबी लोग आते हैं तो ये ना हिंदू के हैं, ना मुस्लिम के हैं ये सिर्फ कुर्सी प्रेमी नरिंद्र मोदी है जय हिंद जय भारत वंदे मात्रा